Hello everyone, welcome to AdhyanLogy. दोस्तों, I am very sorry कि मैं इतना लेट हुई हूँ आपके सामने ये वीडियो लाने में। आपके बहुत सारे मैसेजेस भी मिले मुझे और मैं समझ सकती हूँ कि कितनी परेशानियाँ हुई हैं आपको, आपकी पढ़ाई बीच में से ब्रेक हुई तो। लेकिन I promise कि अब ऐसा नहीं होगा, कंटिन्यूटी ब्रेक नहीं होगी। जितना जल्दी पॉसिबल होगा मैं आपके सामने दूसरी वीडियो भी लेकर आऊँगी। ओके, सो देखिए, हम पढ़ रहे थे मध्य प्रदेश की जीके और जिसमें हमारा टॉपिक था डिवीज़न एंड डिस्ट्रिक्ट, जिसमें हमने पढ़ लिया है भोपाल डिवीज़न कंप्लीट। ओके, हम थे रनिंग में किस पे, GWALIOR DIVISION में। तो GWALIOR DIVISION का भी हमने ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट, अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट और गुना डिस्ट्रिक्ट ये कवर कर लिए थे। अब हम पढ़ेंगे आज SHIVPURI के बारे में और अब हमारा फिर बचेगा एक और जिला GWALIOR DIVISION का दतिया, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो इस पूरी वीडियो में आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी SHIVPURI की। ये हमारा इस कोर्स का लेसन नंबर है टेन। इससे पहले हमने नौ वीडियो इसकी पढ़ी है। अगर आप चाहें उनको पढ़ना तो playlist में जाकर उनको पढ़ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। This video is presented by me, मेरा नाम है नम्रता सोनी। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो आप telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं AdhyanLogy 2020। सो देखिए, SHIVPURI की डेमोग्राफी पढ़ेंगे हम सबसे पहले। SHIVPURI का एरिया है दस हज़ार छः सौ छियासठ स्क्वायर किलोमीटर। कितने लोग रहते हैं यहाँ पर? तो सत्रह लाख पच्चीस हज़ार सात सौ बयासी लोग निवास करते हैं SHIVPURI के अंदर। यहाँ का सेक्स रेशियो बहुत कम है, आठ सौ सतहत्तर है, यानी एक हज़ार पुरुष पर कितनी फीमेल है, आठ सौ सतहत्तर। और लिटरेसी रेट की बात करें तो लिटरेसी रेट है यहाँ का sixty three point seven three percent. अब हम देखते हैं यहाँ की तहसीलें कौन-कौन सी हैं। तो नौ तहसीलें हैं SHIVPURI की। SHIVPURI, पोहरी, बैराट, कोलारस, बदरवास, पिछौर, खनियाधाना, करेरा और नरवर। ओके, तो ये हमने बात की यहाँ की डेमोग्राफी और आप इनको मैप में भी यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से ज़िले हैं जो SHIVPURI को घेरे हुए हैं, यानी कि SHIVPURI के चारों तरफ क्या-क्या है। सबसे पहली बात तो SHIVPURI को मध्य प्रदेश की पहली टूरिस्ट सिटी होने का दर्जा मिला था और ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा दो हज़ार दस में घोषित किया गया था। SHIVPURI को शिमला कहा जाता है मध्य प्रदेश का। यहाँ का टेम्परेचर क्योंकि कम होता है इसलिए।
अब देखिए, ये है हमारा बीच में SHIVPURI. अब हम इसके ऊपर जाएंगे, यानी मैंने आपको बताया था जब हम मैप में देखते हैं तो ऐसा प्लस का साइन बनाते हैं, ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है और इस तरफ होता है ईस्ट और यहाँ होता है वेस्ट डायरेक्शन। ओके, तो यहाँ है हमारा SHIVPURI. अब ऊपर की तरफ हमने देखा क्या है, ग्वालियर डिवीज, ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट है, सॉरी ये ग्वालियर है, और नॉर्थ वेस्ट में है श्योपुर, और इस तरफ देखेंगे तो है दतिया नॉर्थ ईस्ट में, और दक्षिण में अशोकनगर और साउथ वेस्ट में गुना है। तो ये पांच ज़िले किसके कवर करते हैं, किसके टच होते हैं SHIVPURI से? मध्य प्रदेश के। लेकिन SHIVPURI से दो और स्टेट टच होते हैं, जैसे इस तरफ वेस्ट में राजस्थान का कोटा ज़िला टच होता है और उत्तर प्रदेश का झांसी SHIVPURI से टच होता है। तो SHIVPURI एक ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जिसकी सीमा दो दूसरे राज्यों से टच होती है। देखिए पूरे मध्य प्रदेश की ऐसी कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जिनकी दो राज्यों से सीमा लगती है, तो पहला है मुरैना, मुरैना की सीमा भी राजस्थान और यूपी से लगती है और SHIVPURI की राजस्थान और यूपी से लगती है। ठीक है, ये याद करना बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, बाउंड्रीज पूछी जाती है। दूसरी बात करेंगे तो गुजरात, गुजरात और राजस्थान से किसकी सीमा लगती है? झाबुआ की। तो झाबुआ एक ऐसा ज़िला हो गया और एक मुरैना है जिसकी सीमा दो राज्यों से लगती है। ओके, फिर गुजरात और महाराष्ट्र से एक और ज़िला है अलीराजपुर, जिसकी सीमा दो राज्यों से लगती है। उसके बाद है बालाघाट, जिसकी सीमा महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से टच होती है। फिर है सिंगरौली, जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ से टच होती है। तो ऐसे कितने ज़िले हो गए? छः। कौन-कौन से हो गए यहाँ पे मैं देख लिख देती हूँ आपके लिए। एक तो मुरैना है, दूसरा है झाबुआ, मुरैना की सीमा यूपी और राजस्थान से टच होती है, झाबुआ की टच होती है गुजरात और राजस्थान से। फिर है अलीराजपुर, अलीराजपुर की सीमा लगती है गुजरात और महाराष्ट्र से। उसके बाद है बालाघाट, बालाघाट की टच होती है महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से। उसके बाद है सिंगरौली, सिंगरौली की सीमा लगती है छत्तीसगढ़ और यूपी से। तो ये सारे बाउंड्री पे थे, लेकिन एक बीच में से ऐसा दिखता है SHIVPURI, तो कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कि कौन सा ऐसा जिला था जिसकी सीमा दो राज्यों से लगती है। अदर देन these की फाइव ये है और छठवां है SHIVPURI. तो ये रखना आप लोग याद। ओके, बढ़ते हैं आगे।
तो देखिए हम अभी ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं SHIVPURI की। SHIVPURI का जो सिचुएटेड कहाँ पर है, मतलब कितनी ऊंचाई पर स्थित है SHIVPURI, तो 1515 फीट ऊंचाई पर स्थित है, इसलिए यहाँ का टेम्परेचर कम होता है कंपैरेटिवली। इस सिटी को क्या कहा जाता है? देखिए अपनी ग्रीनरी और फॉरेस्ट के कारण फेमस है। यहाँ पे बहुत हरियाली मिलेगी आपको, झरने मिलेंगे, फॉरेस्ट भी मिलेगा, माधव नेशनल पार्क भी है यहाँ पर। और इसको कहा जाता था समर कैपिटल थी ये सिंधिया फैमिली की, जब उनका वंश राज्य चलता था तब ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में। तो जब ग्वालियर में मतलब इनका सिंधियाओं का साम्राज्य फैला हुआ था, तो इनकी समर कैपिटल क्या थी? SHIVPURI, यानी कि समर में, गर्मियों के सीज़न में ये लोग SHIVPURI में आ जाते थे अपना राजपाट उठाकर। ओके, फिर इसको SHIVPURI को टूरिस्ट डेस्टिनेशन कहा जाता है। मानसून सीज़न में यहाँ पर बहुत सारे जो ये झरने आप देख सकते हैं पिक्चर्स में, ये बन जाते हैं। और ये झरने ऐसे कैस्केडिंग में फ़्लो होते हैं ना, एक सीधी में नहीं गिरते, जैसे बहुत ऊंचाई से कैस्केडिंग में होते हैं कि जैसे यहाँ पे गिरा थोड़ी ऊंचाई पर, फिर नीचे पत्थर है, फिर यहाँ से थोड़ी और ऊंचाई है, तो ऐसे सीढ़ियाँ बनी हुई हैं कुछ ऐसी, बहुत सुंदर दृश्य लगते हैं। तो भूरा खो है, भरका खो है, और ये है यहाँ का फॉल, पावा वाटरफॉल, बहुत ही सुंदर वाटरफॉल्स है ये। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, SHIVPURI में यानी हमारे मध्य प्रदेश में क्रेटर है। क्रेटर जैसे कि एक लेक है, आपने सुना होगा लोनार लेक है जो महाराष्ट्र में बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में, तो वो भी क्रेटर झील है। यानी जब कोई उल्का पिंड टकराई होगी पृथ्वी पर, तब गड्ढा हो गया, फिर उसमें पानी भर गया, तो ये एक झील का निर्माण हो जाता है। इस तरह से ढाला क्रेटर है SHIVPURI में, करीब 11 किलोमीटर का इसका डायमीटर है, यानी ये बहुत बड़ी है, जो सदर्न एशिया का जो हिस्सा है, है ना, सदर्न एशिया का जो हिस्सा है उसकी सबसे बड़ा सबसे बड़ा क्रेटर कहा जाता है ढाला क्रेटर को। ये एमपी में है, ये रखना याद। तो इसका डायमीटर है 11 किलोमीटर का, और ये कहाँ पर स्थित है? SHIVPURI के पिछोर डिस्ट्रिक्ट में। ओके, और एक और बात, ये सबसे बड़ा क्रेटर है इंडिया का और साथ ही साथ सदर्न एशिया का, जो मैंने भी बताया आपको। अब क्रेटर क्या होता है? क्रेटर अभी मैंने कहा कि कोई मेट्रॉइड टकराया, कोई उल्का पिंड टकराई, ठीक है, तो एक गड्ढा हो जाता है बड़ा सा और उसमें फिर पानी भर जाता है, तो वो लेक बन जाता है। तो ये सिर्फ मेट्रॉइड्स के टकराने से नहीं बनता, अगर वोल्केनिक एक्टिविटी हुई है तब भी ऐसा हो जाता है, और कोई एक्सप्लोजन करते हैं हम अगर, तो भी एक बड़ा सा ऐसा होल बन जाता है, ठीक है, उसको कहा जाता है क्रेटर। इंडिया में ऐसी तीन मेन क्रेटर्स हैं, जो लोनार है, एक तो लोनार झील है, आपने सुना होगा कुछ दिन पहले ये पिंक कलर की हो गई थी। ओके, तो क्लाइमेट चेंज के कारण हुआ था ऐसा। और दूसरी है हमारे SHIVPURI में ढाला क्रेटर, और एक और क्रेटर है रामगढ़ क्रेटर है, ये राजस्थान में है। अब यहाँ की नदियों के बारे में पढ़ते हैं तो SHIVPURI में चार मेन नदियाँ हैं, पार्वती, सिंध, कूनो और बेतवा। और एक और नदी है महुआर नदी जो SHIVPURI से ही ओरिजिनेट होती है। यहाँ देखिए ये है महुआर रिवर, इसको लोकल लैंग्वेज में समोआ रिवर कहते हैं और मधुमती और मधुवेणी भी कहा जाता है महुआर रिवर को। देखिए जो पार्वती नदी है ये निकलती है, कहाँ से निकलती है? देवास से निकल, सॉरी ये सीहोर से निकलती है। पार्वती नदी सीहोर से निकलती है और कहाँ मिल जाती है? चंबल में मिल जाती है ये, ठीक है। ये पार्वती रिवर यहाँ से आ रही है, ये चंबल में मिल जाएगी। पार्वती नदी को मेघदूत जो है कालिदास का, पार्वती नदी को यहाँ लिख देती हूँ मैं, पार्वती रिवर को जो मेघदूत लिखा था किसने? कालिदास की रचना है ये। कालिदास ने मेघदूत में पार्वती को कहा है नीरविंध्या, ओके, क्योंकि विंध्यन रेंज से निकलती है तो नीरविंध्या का जिक्र किया गया है कालिदास ने मेघदूत में, और वो कौन है? तो पार्वती रिवर है। ओके, दूसरी बात करें तो सिंध नदी, सिंध नदी सिरौन से निकलती है गुना के, और ये भी चंबल में मिल जाती है यूपी में जाकर। और इस पर सिंध नदी पर आगे की स्लाइड में हम देखेंगे, इस पर डैम बना हुआ है, ये देखिए आप, मदीखेड़ा डैम है यहाँ पर सिंध नदी पर, और उसके आगे चल के मोहिनी पिकअप रिजर्वायर है। फिर हम देखेंगे कूनो रिवर है, कूनो, कूनो रिवर ओरिजिनेट होती है SHIVPURI प्लेट्यू से, और ये कहाँ मिल जाती है? तो कूनो भी चंबल में मिलती है। फिर बेतवा, बेतवा नदी कुमरा गांव रायसेन से निकलकर यमुना में मिलती है हमीरपुर में। ओके, तो ये हमने देखा SHIVPURI से कौन-कौन सी नदियाँ निकलती हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, यहाँ से पार्वती, ये कूनो जा रही है, और यहाँ आ रही है सिंध नदी। ओके, और ये निकली है महुआर रिवर। जो महुआर रिवर है ये करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से पास होता है, ठीक। ये देखिए यहाँ पे करेरा सिचुएटेड है, और एक और रिवर है बेतवा रिवर, ठीक है। तो ये नदियों के बारे में हमने पढ़ा, आगे चल के हमने देखा डैम भी। ओके, अब हम इसकी हिस्ट्री देखेंगे SHIVPURI की। तो SHIVPURI को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? सीपरी। लोकल पीपल्स अभी भी कुछ लोग सीपरी बोलते हैं SHIVPURI को।
SHIVPURI प्राचीन काल से ही बहुत ही ऐतिहासिक रही है, ऐतिहासिक सिटी रही है, हिस्टोरिकल है, रिलीजियस सिटी भी रही है। ओके, भगवान शिव के नाम पर इसका नाम है। देखिए शिव, शिवा, तो SHIVPURI भगवान शिव के नाम पर इसका नाम रखा हुआ है। तो प्राचीन काल यानी कि हमने देखा प्राचीन काल यानी हिस्ट्री, तो हिस्ट्री कहाँ से है? तो प्री हिस्टोरिक एविडेंस भी मिलते हैं SHIVPURI में, जिस तरह से भीमबेटका में मिलते हैं, गुफाओं के अंदर कुछ शैल चित्र बने हुए हैं। सेम वे में यहाँ पर भी एक गुफा है, चुड़ैल छज्जा कहते हैं लोग, वहाँ पर प्री हिस्टोरिक एविडेंस है, कुछ चित्रकारी की गई है बहुत ही प्राचीन ऐसी। ठीक है, आगे चल के हम देखेंगे इसको डिटेल में। बाणगंगा सागर जो है यहाँ का, कहा जाता है कि महाभारत काल के जो अर्जुन थे, जब वो अज्ञातवास के लिए निकले थे, उनको जो वनवास हुआ था, तब वो SHIVPURI में भी रहे थे। और जब माता कुंती को प्यास लगी थी तो उन्होंने अर्जुन से कहा पानी लेकर आओ, तो जंगल में कहीं पानी नहीं मिल रहा था, तो अर्जुन ने अपने बाण से ज़मीन में मारा और पानी निकल आया था। तो ये वही जगह है, बाण सागर कहा जाता है जिसको। ठीक है, नल और दमयंती जिनका भी जिक्र महाभारत में है, वो भी इस प्लेस से बिलोंग करते थे। यहाँ पे नरवर किला है जो नल, राजा नल के लिए था ना, नलपुर था पहले उसका नाम। पाणिनि ने अष्टाध्याय में SHIVPURI के बारे में लिखा है। तो पाणिनि ने कौन सी जो उनका रचना थी, अष्टाध्याय, अष्टाध्याय में SHIVPURI के बारे में उल्लेख है। देखिए हम थोड़ी थोड़ी हिस्ट्री यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि SHIVPURI में कौन कौन सा वंश रहा है, क्योंकि कुछ एविडेंसेस मिले हैं, कुछ सिक्के मिले हैं उनके, या फिर कुछ निर्माण कार्य किया है उन्होंने, इसलिए हम पढ़ रहे हैं। फोर्थ सेंचुरी में नंद डायनेस्टी ने रूल किया है यहाँ पर। थर्ड सेंचुरी में मौर्य डायनेस्टी भी आई यहाँ पे। जैसे आपने देखा होगा दतिया के गुर्जर अभिलेख में है अशोक के बारे में, तो वो मौर्य डायनेस्टी यहाँ पे रही है। ओके, फिर शुंग और नाग डायनेस्टी भी यहाँ पर रही है। जो पुरानी सिटी थी पद्मावती, वो उनकी कैपिटल थी, अभी पवाया कहते हैं नाग डायनेस्टी की, यहाँ पे उनके सिक्के मिले हैं। ठीक है, गुप्ता वंश भी यहाँ पर रहा है, गुप्ता डायनेस्टी भी, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे निर्माण कार्य करवाए वहाँ पर। फिर हर्षवर्धन ने रूल किया। प्रतिहारा डायनेस्टी भी यहाँ पे रही। प्रतिहारों ने चौरपुर में जो शिव टेम्पल है उसका निर्माण कराया था, तो इसका आर्किटेक्चर बहुत देखने लायक है। फिर मुगल डायनेस्टी के अंदर आ गया ये SHIVPURI, उसके बाद मराठा और सिंधियाज ने यहाँ पे रूल किया। फिर हम सबको पता है स्वतंत्रता का समय 1947 के बाद जब मतलब महाभा मध्य भारत का निर्माण हुआ था, तो मध्य भारत का हिस्सा था, यानी तब भी SHIVPURI डिस्ट्रिक्ट था। और फिर उसके बाद जब पुनर्गठन हुआ था 1956 में, तब भी SHIVPURI एक डिस्ट्रिक्ट के रूप में ही था मध्य प्रदेश का। ओके, सो, ये थी हिस्ट्री। अब हम देखेंगे इकोनॉमी। तो SHIVPURI जो है ये backward regions grant fund programme के अंदर, यानी कि ये कैसा एक बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है, मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट की कैटेगरी में है SHIVPURI. ओके, तो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने SHIVPURI को मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में कैटेगरी में डाला था। ठीक है, तो ऐसे पूरी कंट्री में 640 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो मोस्ट बैकवर्ड कैटेगरी के हैं, और नहीं सॉरी टोटल 640 डिस्ट्रिक्ट में से 250 ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं, और ये भी थोड़ा सा कंफर्म कर लेना आप, 250 है या फिर दो सौ चौवन है, ऐसा कुछ है। तो 2006 में मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने SHIVPURI को कंट्री के जो 640 डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें से 250 बैकवर्ड जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें से हमारा SHIVPURI भी एक है। मध्य प्रदेश के ऐसे 24 डिस्ट्रिक्ट हैं जो मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है, जिनको backward region grant fund programme के अंतर्गत फंड मिलता है सुधार करने के लिए, कुछ डेवलपमेंट करने के लिए। देखिए होता क्या है, जो बैकवर्ड रीजन ग्रांट फंड है ये फंड प्रोवाइड किया जाता है इसके अंतर्गत, जैसे कि कोई जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उनके बीच में इम्बैलेंस है, डेवलपमेंट कार्य नहीं हो रहे हैं, तो फंड दिया जाता है कि आप कुछ फैक्ट्रीज लगाओ, कुछ डेवलपमेंट करो, इसलिए ओके, जिससे कि वहाँ पर भी निर्माण कार्य हो और कुछ फैक्ट्रीज होंगी, इंडस्ट्रियल बनेगा एरिया, तो रोज़गार भी मिलेगा वहाँ के लोगों को। ओके, इसलिए ये फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। SHIVPURI में और देखें तो कत्था फैक्ट्री है, तो कत्था फैक्ट्री एक और है, कहाँ पर है? बानमौर में है। कहाँ पर है ये बानमौर? मुरैना में। ओके, तो एक SHIVPURI में है और दूसरा कत्था फैक्ट्री मुरैना में है। तो कत्था फैक्ट्री जो है इसके बारे में पूछा जाता है, ये खैर के जो खैर की लकड़ी होती है उससे बनाया जाता है कत्था, और कौन से ट्राइब्स के द्वारा बनाया जाता है ये भी इम्पोर्टेंट है। तो खैरवार, खैरवार ट्राइब्स होती है जो वो खैर की लकड़ी से कत्था बनाती है। ओके, ये पूछा जाता है एग्जाम में, राइट। अब बढ़ते हैं आगे, तो एक और इम्पॉर्टेंट बात है, भीमपुर जो विलेज है यहाँ का SHIVPURI का, वहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट प्रपोज्ड है। ओके, एक और पहले प्रपोज किया गया था 2007 में, ऐसा किया गया था, जो चुटका है, याद है आपको, चुटका न्यूक्लियर पावर प्लांट ये बनाया गया था, और उसके बाद ये भी किया गया था कि भीमपुर में भी बनेगा, तो ये SHIVPURI में है। और चुटका कहाँ है? तो चुटका है मंडला में। कहाँ है चुटका? मंडला में है, कान्हा नेशनल पार्क के पास में।
उसके बाद कंट्री का पहला सोलर चलित, ओके, सौर चलित टेलीफोन एक्सचेंज कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो अमोल पाठा। अमोल पाठा भी कहाँ पर है? SHIVPURI में। तो इतनी बातें हमने पढ़ी इसकी इकोनॉमी की। ओके, अब हम इसका एग्रीकल्चर देखेंगे। देखिए SHIVPURI जो है क्या है, एग्रीकल्चर बेस्ड है पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट। और यहाँ की मेन ऑक्यूपेशन क्या है लोगों का, तो एग्रीकल्चर ही है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है SHIVPURI, ठीक है। राइस, ज्वार, बाजरा, मेज़, वीट, बार्ले, ये यहाँ के मेन क्रॉप्स हैं। और दाल कौन कौन सी होती है, तो तुअर दाल होती है, चना भी होता है यहाँ पर, और गन्ने हो गए, ये कुछ कुछ फसल यहाँ पे होती हैं, आप देख लीजिएगा। मेन यहाँ का क्या है, चना है, चावल है और गेहूँ बहुत ज़्यादा होता है, और यहाँ पर मस्टर्ड भी उगाया जाता है, ठीक है, सरसों। अब SHIVPURI में आईटीबीपी की छावनी है, यानी कि इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस की छावनी है SHIVPURI के अंदर। ओके, ये करेरा में है और ये रखना आपको याद। क्या कौन सा सेंटर है यहाँ पे, तो रिक्रूट ट्रेनिंग सेंटर है और एक और सेंटर है सपोर्ट वीपन ट्रेनिंग स्कूल है, जहाँ पर वीपन्स की ट्रेनिंग दी जाती है ऑफिसर्स को और यहाँ के जवानों को। और इनके जो जवान होते हैं आईटीबीपी के, इनको कहा जाता है हिमवीर। हिमवीर किसको कहा जाता है? आईटीबीपी के जवानों को। और आईटीबीपी की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1962 में हुई थी, राइट। अब हम देखेंगे कुछ यहाँ की प्लेसेस जो हैं, टूरिस्ट प्लेस भी कह सकते हैं, और इम्पॉर्टेंट जो प्लेसेस हैं वो हम देखेंगे SHIVPURI की। तो चुड़ैल छज्जा प्राचीन शैल चित्र है ये, जो कि टुंडा भरका खो के नियर में है, यानी पास में है, माधव नेशनल पार्क से कुछ छः किलोमीटर दूर है। ओके, देखिए ये जो चित्रकारी है ये ऐसे ऐसे छज्जा जैसा बना है, बहुत बड़े बड़े ये पत्थर हैं, बाहर निकले हुए हैं थोड़े, और यहाँ पर ये चित्रकारी की गई है। तो ये प्री हिस्टोरिक टाइम के हैं और चांदनी रात में, यानी कि रात के समय में ये थोड़े से चमकते हैं, ठीक है। तो लोकल पीपल्स क्या कहते हैं इनको कि ये चुड़ैल ने बनाए हैं। ये जो पिक्चर्स हैं कहते हैं चुड़ैल आकर बना जाती है, तो कहा जाता है चुड़ैल छज्जा, ऐसी मान्यता है इन लोगों की।
देखिए यहाँ की जो चित्रकला है ये सहरिया ट्राइब की दिनचर्या को दर्शाते हैं। ये चित्र का चित्रांकन जो होता है, देखिए मैं यानी कि जो पेंटिंग है, ये मानव जाति की सबसे प्राचीन कला है। पहले के लोग गुफाओं को, गुफाओं की दीवारों को कैनवास की तरह यूज़ करते थे और पत्थर से पत्थर, पत्थर और गेरू ऐसी चीज़ों से लिखते थे और कलर मिला लेते थे फूलों के या पत्तियों के, ठीक है। तो इस तरह से पेंटिंग की जाती थी पहले। दूसरी बात यहाँ पर क्या है, माधव नेशनल पार्क है। माधव नेशनल पार्क जो कि पहले मुग़ल एम्परर और बाद में सिंधियाओं का क्या था, हंटिंग ग्राउंड था ये। यानी पहले इस पार्क में ये जंगल की तरह लोग देखते थे और इसको हंटिंग करते थे, शिकार करने के लिए जाते थे। अकबर ने भी यहाँ से बहुत सारे हाथियों का झुंड पकड़ा था एक बार, ओके। और जब ब्रिटिशर्स थे तब क्या हुआ था, 1916 में, 1916 के समय में लॉर्ड हार्डिंग्स ने, किसने, लॉर्ड हार्डिंग ने एक ही दिन में, एक ही दिन में क्या किया था, 8 टाइगर्स को शूट किया था, ओके। तो ऐसा होता था पहले। 1956 में नोटिस, नोटिस किया गया था SHIVPURI को, कैसे नेशनल पार्क नाम दिया था, और फिर बाद में 58 में रीनेम किया गया था, इसको कहा गया था Madhav national park, okay. Madhav national park क्यों, माधव राव सिंधिया जो थे उनके नाम पर इसका नाम दिया गया था। तो नेशनल पार्क का स्टेटस इसको कब मिला था, 1959 में। आ, नहीं, ये है 1958, 1958 में मिला था। कौन कौन से फॉरेस्ट, सॉरी ये पाए जाते हैं इस फॉरेस्ट में एनिमल्स, तो टाइगर, लेपर्ड, नील गाय, चिंकारा, चिंकारा का नेम है गैजेला बेनेटी और चौसिंगा डियर्स, ये सारे एनिमल्स इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो एक लेक है, सांख्य सागर बोट क्लब है, वहाँ पर, वहाँ पर क्या होता है, साइबेरियन प्रवासी पक्षी आते हैं, ठीक है। तो ये पूछा जाएगा कि माइग्रेटरी बर्ड्स कहाँ पर आते हैं, तो आप याद रखना माधव पार्क में सांख्य सागर है, सांख्य सागर झील है, यहाँ पर माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, प्रवासी पक्षी आते हैं, साइबरे, साइबेरियन बर्ड्स, ओके। पहले क्या था, यहाँ पर एक बॉक्स लगा हुआ था शूट करने के लिए, ओके। यहाँ पे कैमरा था, कैमरे को देखकर, कैमरे में से देखकर आप बर्ड को शूट कर सकते हैं, ठीक है। तो महाराजा ने लगवाया था उस वक्त माधवराव ने, लेकिन 1972 के बाद जब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था उसके बाद से ये सब बंद हो गया। लेकिन पहले ऐसा था, कोई घूमने जाता था तो वहाँ पे बर्ड को शूट करता था।
और एक और इम्पॉर्टेंट बात है इसकी कि पार्क जो है ये फेस कर रहा है क्या, डिस्प्लेसमेंट और रिहेबिलिटेशन इश्यूज। किसके लिए? क्योंकि ये होम है किसका, सहरिया जनजाति का। SHIVPURI में सहरिया जनजाति रहती है और जनजाति कहाँ रहती है अधिकतर, जंगलों में निवास करती है, ठीक है। सहरिया जनजाति जंगलों में रहती है और इनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के अंदर डाला गया है। अब ये क्या है, PVTG। तो ये क्या है, देखिए जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है उन्होंने कुछ पिचहत्तर ग्रुप है टोटल कंट्री में, पिचहत्तर स्पॉट्स हैं ऐसे जिनको इस ग्रुप में डाला गया है। कुछ ऐसी ट्राइब्स होती हैं जिन जो बहुत ज़्यादा पिछड़ी हुई हैं, ठीक है, तो उनके इलाके बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं, तो उनके लिए सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने के लिए ऐसा किया जाता है, क्योंकि ये जो ट्राइबल ग्रुप है PVGT के PVTG के अंतर्गत जो ग्रुप्स आते हैं वो कैसे होते हैं, देखिए उनकी स्मॉल पॉपुलेशन होती है, जैसे सहरिया जनजाति है, ये स्मॉल पॉपुलेशन है इसकी, और फिज़िकली ये लोग आइसोलेटेड होते हैं, यानी अपने आप में ही रहना पसंद करते हैं अलग से, और इनकी कोई रिटर्न लैंग्वेज नहीं होती, रिटर्न लैंग्वेज इनकी नहीं होती, तो सहरिया की भी नहीं है। दूसरी बात, ये चेंज बहुत स्लोली होते हैं, स्लो रेट ऑफ चेंज होता है इनका, ठीक है। तो इनका उत्थान करने के लिए इनकी इनके लिए ऐसा ग्रुप बनाया गया है जो इनका सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट करेगा। तो ये हमने पढ़ा माधव नेशनल पार्क के बारे में। अब माधव नेशनल पार्क के अंदर ही एक महल है, ठीक है, जॉर्ज कैसल है, ये भवन है एक, किसने बनवाया था इसको, तो माधव नेशनल पार्क के अंदर है, माधव राव सिंधिया ने ही बनवाया था, ठीक है, 1911 में। क्यों बनवाया गया था? क्योंकि जॉर्ज पंचम जो थे वो एक रात के लिए आ रहे थे यहाँ पर SHIVPURI में शिकार करने के लिए, टाइगर को शूट करने के लिए, तो उनके लिए ये भवन का निर्माण किया गया था माधव राव सिंधिया के द्वारा। लेकिन हुआ क्या था, जॉर्ज पंचम आए थे और उनको भूरा खो के पास में ही, जो सॉरी भूरा खो है वहाँ के पास में ही टाइगर मिल गया था और उन्होंने उसका शिकार कर लिया था और वो वहीं से वापस चले गए थे, यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाए थे, ठीक है। बहुत ही ऊंचाई पर स्थित है ये जॉर्ज कैसल, देखिए पंद्रह सौ नाइन्टी सेवन संतानवे फीट ऊंचाई पर स्थित है सी लेवल से। तो सारा का सारा नज़ारा यहाँ पे ऊपर छत पे चढ़ के आप लोग देख सकते हैं, सारे एनिमल्स को देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर भवन बनवाया था और ऐसा कहा जाता है कि इनके बनाने के लिए विदेशों से सामान आया था, जैसे बेल्जियम से ये खिड़कियों के कांच बुलवाए गए थे, इटली से बाथ टब आया था, टाइल्स आए थे, तो बहुत ही खर्चा किया गया था उनके लिए इसको बनाने के लिए। और कहीं कहीं पे आपको मिलेगा जीवाजी राव ने बनवाया था। तो जीवाजी राव का जन्म ही हुआ था 1916 के अंदर और उनकी डेथ 61 में हुई थी, ठीक है। तो ये बनवाया था माधो राव सिंधिया इनके पिताजी के द्वारा। फिर हम देखेंगे यहाँ पे छतरी है, तो ये स्मारक है जो सिंधिया वंश है, सिंधिया वंश के स्मारक है। जैसे ये जो छतरी है यहाँ पर सिंधिया जो माता थी उनकी महारानी सांख्या राजे सिंधिया, उनकी छतरी है और इनके जस्ट सामने ही माधवराव सिंधिया की छतरी है। उन्होंने कहा था कि जब मेरी डेथ होगी, जब मैं मरूंगा तो मेरी माँ के सामने ही मेरी छतरी बनवाना, जिससे कि मुझे उनके दर्शन होते रहे हमेशा, ठीक है। तो ये ऐसा लव सिंबल है, ये माँ और बेटे का कहा जाता है। जैसे ताजमहल बहुत फेमस है तो ये भी बहुत फेमस है छतरी SHIVPURI में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर स्टैचू है, ये समाधि है किसकी, तात्या टोपे की। तो तात्या टोपे के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पेपर में भी आता है और वैसे भी ज़रूरी है क्योंकि बहुत बड़े स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे स्मारक के पास में, तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। 1957 की जो क्रांति हुई थी उसमें इनका योगदान, ठीक है। तो कहाँ पे ये हैंग हुए थे, तो जिस जगह ये हैंग हुए थे, इनको लटकाया गया था सूली पर, वहीं पर इनकी समाधि है। 18 अप्रैल 1859 को इनको सूली पर चढ़ाया गया था। देखिए क्या स्टोरी है इनकी। ये जो थे तात्या टोपे, इनका पूरा नाम था रामचंद्र पांडुरंग टोपे, ये इनका पूरा नाम था। तो पूरा नाम भी आप लोग रट लेना, तात्या टोपे को कहते थे रामचंद्र पांडुरंग टोपे, ठीक है। ये क्या थे, ये कमांडर इन चीफ थे महारानी लक्ष्मीबाई की फौज में, ठीक है। और इनके फ्रेंड जो थे कछवाहा जो थे, नरवर फोर्ट के किंग थे एक मान सिंह। तो मान सिंह ने इनसे गद्दारी कर दी थी। और उन्होंने गद्दारी क्यों की थी कि उनकी फैमिली को कैप्चर कर लिया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा और फोर्स किया गया था कि आप तात्या टोपे की इन्फॉर्मेशन दो, नहीं तो तुम अपने परिवार से हाथ धो बैठोगे। तो मान सिंह ने इनकी इन्फॉर्मेशन तात्या टोपे की ब्रिटिशर्स को दे दी थी कि फ़लानी जगह पर है, तो वहाँ पे उनको पकड़ लिया गया था। इस तरह से इनको फिर सूली पर लटका दिया था। जो तात्या टोपे थे ये गोरिल्ला वारफेयर में बहुत निपुण थे, यानी कि पीछे से युद्ध करते थे। पहले छापा मार युद्ध कहते हैं इसको हिंदी में कहें तो, गोरिल्ला वारफेयर यानी कि छापा मार युद्ध।
और आप यहाँ से इनकी हिस्ट्री पढ़ सकते हैं। ओके, फिर हम देखेंगे बाणगंगा सागर, ये एक टूरिस्ट स्पॉट है यहाँ का। और अभी हमने इसका थोड़ा सा देखा भी था कि बाणगंगा सागर कैसे बना था। तो अर्जुन ने एक अपने बाण से ज़मीन में खोदा था तो पानी निकल आया था और उसका निर्माण किया गया था। फिर कुंती ने अपनी प्यास बुझाई थी, ठीक है। तो ये वही स्पॉट है, महाभारत की काल का एक जिक्र किया है इसके बारे में महाभारत में। फिर यहाँ पे भदैया कुंड है, बारिश के समय में यहाँ पर एक वाटरफॉल बन जाता है, ठीक है। और मंदिर है यहाँ पे शंकर जी का, उसके पास में ऐसे चार नादिया बने हुए हैं। तो नादिया के मुंह में से हमेशा पानी बहता रहता है। ये एक ऐसा दिव्य दृश्य होता है, अच्छा लगता है देखने में। आप जाएं तो यहाँ पर ज़रूर जाएं। ये कुंड है यहाँ पर, ठीक है, भदैया कुंड। उसके बाद एंशिएंट एक देवी टेम्पल है बालापुर में, सन टेम्पल है सिसाई का, शिव टेम्पल है चोरपुर में जो कि प्रतिहारों ने बनवाया था दसवीं शताब्दी में, ओके, टेंथ सेंचुरी में। फिर देखिए फोर्ट है यहाँ पे, नरवर फोर्ट है, ये बहुत बड़े इलाके में फैला हुआ है फोर्ट, और इसकी ही जो जानकारी है ये महाभारत में मिलती है। देखिए इसकी छोटी सी स्टोरी मैं आपको सुनाती हूँ बहुत ही जल्दी से। युधिष्ठिर ने जब अपने अज्ञातवास में, जब वो जुए में सब कुछ हार गए थे कौरवों से, तो एक ऋषि थे, महर्षि, कौन थे वो? बृहद्रश्रव नाम के एक ऋषि से उन्होंने कहा था कि हमें बताइए कि ये क्या कहानी है नरवर की। तो नलपुर नाम का ये यहाँ पे एक जगह थी नलपुर, वहाँ का राजा था नल, राजा नल। ये बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही निपुण थे हर काम में। और एक रानी थी दमयंती। दमयंती कहाँ की थी? ये दमोह की थी। दमोह में इनका एक किला भी है, ठीक है, महल है दमयंती का। तो राजा नल ने दमयंती से शादी की थी स्वयंवर में। स्वयंवर में इनके साथ क्या हुआ था, धोखा भी हुआ था। राजा नल का ही रूप रख के दूसरे देवता भी आए थे, ऐसा लिखा है उसमें। तो लेकिन दमयंती ने इनको पहचान लिया था और इन्हीं से शादी की थी। तो राज देवता सारे रुष्ट हो गए थे कि दमयंती ने हमें देवताओं को धुतकार दिया और एक आम इंसान से शादी कर ली। तो इनको कष्ट भोगने पड़े थे बहुत ज़्यादा। इनको राजा को सारी चीज़ें तो थी, लेकिन एक बुरी आदत थी। बुरी आदत क्या थी कि ये जुआ बहुत खेलते थे। और इन्हीं के भाई जिनका नाम था पुष्कर, उनके साथ जुए में सब कुछ हार गए थे। तो छोड़कर अपना सारा राजपाट, महल सब कुछ छोड़कर जो वस्त्र इन्होंने पहने थे वही वस्त्र पहनकर ये अपने महल से जाने लगे थे इस किले से। तो यहाँ पर एक देवी थी, इनकी कुल देवी, वो इनके आगे पसर गई थी, ठीक है, लेट गई थी। लेटना को बोलते हैं यहाँ पे पसर जाना। तो पसर देवी नाम से इस किले में मंदिर भी है।
ठीक है, उन्होंने रोका था इनको कि मत जाओ राजा, लेकिन राजा ने उनकी भी नहीं सुनी थी, पसर देवी के पास से भी ऐसे निकल गए थे। ठीक है, तो मंदिर है यहाँ पर पसर देवी का, पूछा जा सकता है पसर देवी मंदिर कहाँ है, तो वो SHIVPURI के नरवर फोर्ट के अंदर है। ऐसे लेटी हुई मूर्ति है माता जी की, पसर पसरी हुई। ठीक है, तो ये फिर बाद में इनको अपना सब कुछ वापस मिल गया था। ठीक है, तो और करेरा फोर्ट है, करेरा की ये है यहाँ पे, करेरा में भी एक फोर्ट है और पौरी में भी एक फोर्ट है, और इसको भूतिया फोर्ट कहते हैं। लोग कहते हैं शाम को यहाँ घुंघरुओं की आवाज़ आने लगती है, यहाँ पे भूत रहते हैं, ऐसे कहते हैं। ठीक है, और इस फोर्ट में जो नरवर की फोर्ट है, यहाँ पे हवा पौर महल है, हवा पौर मस्जिद है, कोरियों की हवेली है, मनसा देवी मंदिर है, पसर देवी मंदिर है, मैंने भी बताया, और बहुत सारे मंदिर हैं, आप इनको देख लेना ना। चक्की महल भी है, बहुत बड़ी चक्की रखी हुई है जहाँ पे पीस देते खाने के लिए अनाज को। फिर यहाँ पे बुद्धिस्ट मठ है एक, ठीक है, जिनका आर्किटेक्चर कुछ मुग़ल वे में है, ऐसे देखिए मुग़ल आर्किटेक्चर ऐसे टॉम बने हुए हैं। और श्री साईनाथ नौ गजा दिगंबर जैन अतिशय क्षेत्र है, तो जैन के लिए भी, जैन धर्म के लिए भी यहाँ पे है। SHIVPURI में नौ गज लंबी एक मूर्ति है शांतिनाथ ये दिगंबर जैन अतिशय क्षेत्र में भगवान जी की। मेले यहाँ पे कौन-कौन से लगते हैं, तो पीर बुधन मेला लगता है यहाँ पर, ढाई सौ वर्ष पुराना है ये मेला। ये जो मुस्लिम संत थे, मुस्लिम संत थे पीर बुधान, उनकी कब्र के पास लगता है ये मेला। और कब लगता है, तो अगस्त से सितंबर के बीच में लगाया जाता है। सिद्धेश्वर मेला लगता है यहाँ पर, ठीक है, और बलारी माता का मेला भी लगता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मेले हैं, बहुत अच्छे से याद रखना है आपको। तीन मेले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पीर बुधान का मेला, सिद्धेश्वर का मेला और बलारी माता का मेला SHIVPURI ज़िले के अंदर। फिर कलनरी डिलाइट, यानी यहाँ पे क्या ज़्यादा फेमस है, तो गुजिया यहाँ की बहुत फेमस है और पानी पूरी। तो ये आज हमने डिस्कस किया है SHIVPURI ज़िले को, बहुत डिटेल में पढ़ा है, सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की है मैंने। अगर आपको ये पसंद आया है तो शेयर, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank for watching this and have a good day.